नमो बुद्धाय। दोस्तों, आज हम लोग मंत्र के बारे में जानते हैं। मंत्र यानी मन से निकला हुआ कोई शब्द, कोई वाक्य, जिसको विशेष रूप से चुन करके इसके अर्थ को किसी व्यक्ति ने अनुभव किया है, जाना है, तभी ये बनाते हैं, ताकि वो अपने शिष्य को सही से आ, उस ज्ञान का पता या उस अनुभूति को अपने शिष्य तक दे सके। इसीलिए ये मंत्र बनाया गया है। विशेष रूप से ये तंत्र विद्या में इसका प्रयोग किया जाता है। आ, इसका शुरुआत कहाँ से हुआ है इसे जानने पर कुछ लोग कहेंगे हमारे किताब में लिखा है, इधर लिखा है, उधर लिखा है, लेकिन आज भी बहुत सारे दूर दूर गाँवों में जाइए, वहाँ के जातियों से, जनजातियों से पूछिए, वहाँ पे भी इसका प्रयोग करते हैं। उनके अपना ही मंत्र है, कहीं किताबों से पढ़ करके कहीं से शुरू नहीं किया है। ये परंपरा परंपरा से उसका उच्चारण करते, इसका विशेष रूप से अपने गुरु से ज्ञान प्राप्त कर इसका प्रयोग समाज में करते हैं। इसके प्रति नकारात्मक भाव इसलिए रखते हैं क्योंकि निन्यानवे प्रतिशत लोग इसको समझ नहीं पाते हैं, इसका ज्ञान उनको नहीं मिल पाता है, क्योंकि पूर्व के अभ्यास नहीं होता है और पूर्व जन्मों के पुण्य भी नहीं होता है, तभी नकारात्मक सोच है, नकारात्मकता इस इतना फैला हुआ है। तो ये भगवान बुद्ध के उपदेश में भी इसका प्रयोग तो नहीं देखा जाता है, लेकिन महायान का आप लोग अभ्यास करेंगे तो उसमें विशेष रूप से किसी शिष्य को दीक्षित करने के बाद ओम मणि पेमे हूँ, ओम हूँ वज्र गुरु पेमा सिद्धि हूँ, और भी बहुत सारे मंत्र है जो देवी को, जो देवता को याद करके उनको प्रसन्न या उनके गुण को जानने के लिए ही दिया जाता है मंत्र। विशेष गुरु की अनुमति के बाद ही, शिष्य के योग्यता के बाद ही गुरु शिष्य को देते हैं। ये पब्लिकली या सबके सामने नहीं दिया जाता है और इसके डिस्कशन भी सिर्फ गुरु शिष्य के साथ ही होता है, चलता है। ये पब्लिकली लाइव टेलीकास्ट नहीं किया जाता है। आजकल समाज में इसीलिए इसके प्रति नेगे, नेगेटिव या नकारात्मक सोच है, क्योंकि समाज में तो आ, जैसे आजकल इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो मंत्र, उसका अर्थ, उसका उच्चारण, इसका फल और कितने लोग को मिला, ऐसे जांचते परखते हैं। विशेष रूप से जो आ, जो साइंस और टेक्नोलॉजी आया है, हम लोगों का सोच भी ऐसा ही बन गया है, इसका प्रूफ चाहिए, वैलिड प्रूफ चाहिए।
फ़र्स्ट डे में क्या हुआ, सेकेंड डे में क्या हुआ, ये क्या है, ये अक्षर क्या है। तो साइंटिफिकली आप देखेंगे तो इसका अर्थ खोजने में असमर्थ होंगे आप, क्योंकि ये साइंस और टेक्नोलॉजी से पहले का विद्या है। और सौ लोग इसका अभ्यास करें, ये मंत्र का उच्चारण करे या मंत्र का जाप करे, सौ लोग में सिर्फ़ एक दो लोग को ही इसका लाभ मिलेगा, क्योंकि इसमें पूर्व के पुण्य चाहिए, इसका अभ्यास, उसमें आपका योग्यता चाहिए। बहुत लोग कहते हैं ना भाग्य चाहिए। भाग्य क्या है? पूर्व के अभ्यास है, आप में वो योग्यता है, आपके शरीर में वो योग्यता है, आपके मन में वो योग्यता है, तभी आप वो जाप, उस मंत्र का लाभ आपको मिलेगा। इतना आसानी से नहीं मिलने वाला है। आजकल ये भी हो गया है कि समाज में, इंटरनेट में, सोशल मीडिया में ये मंत्र, इसका उच्चारण, इसको टेप रिकॉर्ड कर लिए है और फ़ोन में इसका रिकॉर्डिंग डाल लिए है, या फ़ोन में आपके पास गाने हैं, भजन है या मंत्र उच्चारण है, उसको बार बार सुन रहे हैं। हाँ, मैं तो जानता हूँ इसका ये अर्थ है, इसका वो अर्थ है। इससे नहीं होता है। ये विशेष रूप से साधना में समाधिस्थ व्यक्ति को दिया जाता है और वो उच्चारण करके वो अपना शुद्धि, अपना अनुभूति, अपना ज्ञान के लिए इसका जाप करते हैं। ये कुछ किसी को प्रभावित करने के लिए नहीं, जो समाज में ऐसे टेप रिकॉर्डिंग में बजाने के लिए नहीं है। आजकल तो सभी लोग स्वतंत्र है, इसीलिए इसका प्रयोग करते हैं, इसीलिए इसका अर्थ का अनर्थ हो गया है। ये अगर किसी को जानना है तो किसी योग्य गुरु के पास जाकर के उससे अनुमति, उससे दीक्षित होकर के ही इसके अर्थ को आ, जानने के लिए या वो अनुभूति करने के लिए गुरु के साथ ही अभ्यास करना पड़ेगा, तभी संभव हो पाता है। आ, आपने ओम मणि पे में सुना है, ओम महु वज्र गुरु सुना है। मुझे भी आ, मैंने भी इससे पहले वीडियो बनाया था, इसके अर्थ को भी बताया था। और गुरु से जब मिला मैंने और गुरु से इसके अर्थ को समझा तो मुझे भी इसका अभ्यास कराया गया, तो मुझे भी अनुभव हुआ हाँ कि इसका ऐसे ऐसा अभ्यास है, इसका अभ्यास इस विधि से करना पड़ता है और इसका ये विधिवत नहीं करेंगे तो कोई लाभ मिलने वाला नहीं है। और बहुत सारा मंत्र ऐसे भी है जो बैठे हैं, लेटे हैं, कुछ खाए हैं, सो नींद में है या घर का वातावरण सही नहीं उसमें बजा रहे हैं, अनावश्यक समय में बजा रहे हैं, ऐसे भी नहीं करना है, क्योंकि ये शब्द के साथ साथ वो वाइब्रेशन भी जाता है, जिसके कारण से आप पर दुष्प्रभाव हो सकता है। ये मंत्र का प्रभाव इसीलिए बलशाली होता है। आ, ये जो है मन से निकला हुआ शब्द है, विशेष शब्द है, उच्चारण के द्वारा आपके आप तक पहुँचता है। इसको कोई योग्य व्यक्ति बार बार दोहराया, इसका जप किया है, इसके अंदर अंदर खून में, नसों में समाया हुआ है। इसलिए वो जब व्यक्ति बोलता है तो तुरंत वो अगला व्यक्ति प्रभावित होता है। अरे मंत्र इसलिए बलशाली है, प्रभावशाली है, क्योंकि ये आ, सीधा प्रभाव करता है आपके छठा इंद्रिय मन को, सीधे मन से जाके टकराएगा। ये ध्वनि, ये वाइब्रेशन, ये उच्चारण सीधे टकराएगा, क्योंकि आपके जो पाँच इंद्रिय है सारा इंफॉर्मेशन जाके मन को देता है। छठा इंद्रिय इसके आगे काम करता है, तो ये सीधा मन में जाके टकराता है, इसलिए प्रभावशाली है। और ये उच्चारण इस क्यों प्रभावशाली है? तो मैंने इससे पहले भी उदाहरण दिया था। किसी जानवर को आप मीठे शब्दों में बुलाइए, उदाहरण के लिए कुत्ता का ले लीजिए, बुलाइए तो बहुत ही प्यार से अपना पूँछ हिलाते हुए आपके पास आ जाएगा। थोड़ा तेज भड़कीले आवाज़ में बुलाइए, भाग जाएगा। ये क्या एक शब्द का ही तो प्रभाव है ना। तो मंत्र का भी यही है। विशेष रूप से पहले अपने आप को शुद्ध पवित्र करके, अपने आप को स्वच्छ, अपने आप को योग्य वो समाधि तक पहुंच पहुंचाता है। फिर बाद में दूसरों को ठीक करने के लिए या बिगाड़ने के लिए, बिगाड़ने वाला बात तो बहुत सुना होगा आपने, इसका प्रयोग करने का योग्यता उस व्यक्ति में रहता है। और ये नहीं कि फिर मंत्र का दुरुपयोग करके भी वो व्यक्ति बचेगा, इसका तो उसको पाप भुगतना ही पड़ेगा। इसलिए ये प्रभावशाली है। अंधविश्वास तो इसके प्रति है ही है, लोग बहुत ही अंधविश्वास है, क्योंकि निन्यानवे प्रतिशत लोग आ, हर एक क्षेत्र में देख लीजिए आप, निन्यानवे प्रतिशत लोग ही इसका आ, जो है दुरुपयोग कर रहे हैं। एक दो प्रतिशत ही सही है या शुद्ध रूप से आ, जैसे डॉक्टर हुआ, जैसे टीचर हुआ, जैसे आ, कोई योग्य तपस्वी हुआ, कोई साधक हुआ, कोई गुरु हुआ, एक दो प्रतिशत ही है जो शुद्ध रूप से जानते हैं और व्यक्तियों की योग्यता अनुसार उनको शुद्ध रूप से इलाज करना या उनको ज्ञान देना, उनको ध्यान देना, ऐसे करते हैं। निन्यानवे प्रतिशत लोग ही निन्यानवे प्रतिशत लोगों का शोषण कर रहे हैं, क्योंकि निन्यानवे प्रतिशत लोग मूर्ख है, अज्ञानी है, बेवकूफ़ है। तो बेवकूफ़ को बेवकूफ़ ही बेवकूफ़ बनाता है, ज्ञानी को बेवकूफ़ नहीं बना सकता है और ज्ञानी किसी को बेवकूफ़ नहीं बनाता है। ऐसे सामाजिक जो स्ट्रक्चर है, बनावट है, उसी अनुसार ये कोई भी अच्छी बात, अच्छी ज्ञान, अच्छी विद्या नकारात्मक हो जाता है। ये नकारात्मक लोगों के हाथ में पहुँचने के कारण ये सभी मंत्र का बहुत ही अच्छा अर्थ है, बहुत ही अच्छा प्रयोग है अपने आप को शुद्ध करने के लिए। जैसे ओम विशेष रूप से ओम शब्द का तीन अर्थ होता है, अ ओम शब्द से बना हुआ है। इससे पूरे शरीर में वाइब्रेशन होता है। और ओम मणि पद्मे हूँ का तो, तो मैंने इससे पहले बताया था। तो इससे जोड़ करके और भी शब्द जोड़ करके विशेष रूप से इसको बनाया जाता है, बहुत ही बलशाली बनाया जाता है। इसका जप एक बार, हजार बार, एक लाख बार, दो लाख, तीन लाख, दस लाख, एक लाख, करोड़ों जप आपको करना पड़ेगा किसी योग्य गुरु को पकड़ करके। कुछ हजार तक आप पहुँचने के बाद या उस योग्य गुरु के साथ अभ्यास करने पर आप में वो परिवर्तन आ जाएगा, आप में उस विद्या को जानने का अर्थ आ जाएगा। तो ये मंत्र का भी विशेष अर्थ होता है, विशेष इसका प्रयोग होता है। आ, और मंत्र के साथ साथ कुछ व्यावहारिक रूप से कुछ करे, फूल का छिड़काव या पानी का जल का छिड़काव, आपने देखा होगा कुछ कुछ पूजाओं में ऐसे करते हैं। तो ये सभी प्रैक्टिकल रूप से अगर हो और भी प्रभावशाली होता है। हम लोग के यहाँ पे तो अभी बहुत सारे दुख विराम, दुख और रोग की अवस्था में भी कुछ मंत्रों का उच्चारण करके उसको ठीक किया जाता है। ये अंधविश्वास नहीं है, आ, क्योंकि जब व्यक्ति शारीरिक रूप से रोगी होता है, धीरे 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 ये पूरा मानसिक बन जाता है। वो मानसिक रोग लंबे समय तक रहता है। ये शारीरिक रूप से तो ठीक हो जाते है, स्वस्थ हो जाता है, लेकिन मन का रोग जो है नहीं जाता है। तो ये मानसिक रूप से उच्चारण करने के बाद वो व्यक्ति अगले दिन सही हो जाता है। इसका भी प्रभाव है, लेकिन ये साइंटिफिक रूप से नहीं दिखा सकते आपको। इसका बहुत ही अर्थ अच्छा है एक व्यक्ति को शुद्ध रूप से ध्यान, साधना, धर्म में आगे बढ़ने के लिए। और आ, सबका स्वभाव अलग अलग होता है व्यक्तियों में। कोई व्यक्ति बहुत ही गुस्सैल स्वभाव का, कोई व्यक्ति एकदम मंद बुद्धि वाला, कोई व्यक्ति एकदम आलसी सुस्त। बहुत सारे ध्यान का अभ्यास करने के बाद कुछ समझ नहीं पाते हैं। उनके लिए भी, उनको भी लाभ मिले तो ध्यान धर्म में भी इसको जोड़ा गया, ताकि ये व्यक्ति तुरंत कुछ करे, अपना अपना कुछ योग्यता निकाले, अपना कल्याण करे, इस संसार के चक्र में पड़े ना रहे। इसीलिए इसका अर्थ भी आ, इस व्यक्ति के जो योग्यता निकालने के लिए भी ये मंत्र का प्रयोग किया गया है। तो ये मंत्र का बहुत ही अच्छा अर्थ है, इसका अभ्यास बहुत ही अच्छा है, इसका भी विशेष गुरु से इसको सीखना पड़ता है, वो गुरु के माध्यम से आपको मिलेगा। बहुत समय पहले बताया था, एक आशा जी ने प्रश्न किया था कि ये महायान का एक ध्यान है, इसका महामुद्रा ध्यान, इसके बारे में बताइए। महायान में बहुत सारा ऐसा ज्ञान है या ऐसा मंत्र उच्चारण है जिसको किसी गुरु और शिष्य शिष्य की योग्यता अनुसार ही गुरु उनको देते हैं, पब्लिकली नहीं बताते हैं। क्योंकि मैंने भी कुछ कुछ सीखा है जो पब्लिकली नहीं बताया जाता है, ये विशेष शिष्य को ही बताते हैं। जब वो उस नियम कानून के दौर से गुजरता है, जब उसमें योग्यता आ जाता है तभी बताते हैं। इसलिए महामुद्रा मेडिटेशन भी उसी में से एक हो सकता है, आपको मैं बताना चाहते चाहता हूँ। तो जो भी प्रश्न होगा अवश्य ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछे मंत्र के बारे में, ध्यान धर्म साधना के बारे में। बहुत बहुत धन्यवाद।